हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Kathal ki Sabji और साथ ही नरम मुलायम Rumali Paratha की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये दोनों बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और हमने इसमें कटहल को फ्राई नहीं किया है, फिर भी आप देखेंगे कि इसका टेस्ट कितना शानदार आता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पैन लिया है, इसमें मैंने दो चम्मच ऑयल डाला है और यहाँ मैंने आधा किलो कटहल लिया है। ये छोटे वाला जो कटहल होता है, अगर आप वो लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा बनता है। इसके जो बीज होते हैं एकदम मुलायम होते हैं, पक्के नहीं होते हैं, जिससे बहुत आसानी से गल भी जाता है, यानी आसानी से पक जाता है कम समय में। तो अगर आप छोटे वाला कटहल लेंगे तो कढ़ाई में या पैन में बना सकते हैं और अगर बड़े वाले कटहल में से आप थोड़ा पीस लेते हैं तो उसे आप कुकर में बनाएं, क्योंकि उसको पकने में ज़्यादा समय लगता है। और यहाँ मैंने छोटे वाला लिया था, तो ये मैंने देखिए इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और इसे काटने के लिए भी आप हाथों पर ऑयल या फिर सरसों का तेल लगा लें या नींबू लगा लें और चाकू पर भी, तब आप इसे काटेंगे तो आसानी से कट जाता है। अदरवाइज़ इसमें से बहुत चिपचिपा सा रहता है तो इसे काटने में बहुत मुश्किल आती है। ये कटहल को हम गर्म ऑयल में डाल देंगे, गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे और इसे बस कुछ देर ही चलाएंगे जब तक इस पर हल्के से गोल्डन मार्क्स नहीं आ जाते, यानी जैसे आप फ्राई करते हैं कटहल को, बिल्कुल उसी तरह से इसके ऊपर हल्का सा कलर आ जाना चाहिए। और ये देखिए कटहल के ऊपर हल्का सा कलर आ चुका है, तो बस अब हम इसे इस बोल में निकाल लेंगे। और अब इसी पैन में ही मैं दो चम्मच ऑयल डाल रही हूँ और इसमें हम ये दो मीडियम साइज़ के आलू जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है इसमें डाल देंगे। इसे भी हम इसी तरह से बिल्कुल शैलो फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। और ये देखिए आलू भी अच्छे से इसमें शैलो फ्राई हो चुके हैं, तो अब हम इन्हें भी इसी में ही निकाल लेंगे। और हम फिर से पैन में दो चम्मच ऑयल डाल रहे हैं। ऑयल आप इसके लिए कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डाल देंगे, जिसमें है छोटा सा टुकड़ा javitri का, आधा fool chakri लिया है, एक मोटी इलायची, दो हरी इलायची, एक लौंग, दो छोटे से टुकड़े दालचीनी के और आठ से दस काली मिर्च ली है और एक छोटी चम्मच जीरा लिया है और दो तेज पत्ते लिए हैं। और इसमें से अगर कोई भी मसाला आपके पास ना हो साबुत तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इन मसालों को हल्के गर्म ऑयल में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। और ये देखिए जब ये मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो मैं इसमें एक छोटी चम्मच अदरक डाल दूंगी और एक छोटी चम्मच ही लहसुन डाल दूंगी। आप चाहें तो पेस्ट डाल सकते हैं या बारीक कटा हुआ भी डाल सकते हैं। और अब हम इन्हें गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। साथ ही मैं इसमें यहाँ पर दो हरी मिर्च डाल रही हूँ जिसे हमने बीच से काट लिया है। और ये देखिए ये अच्छे से भुन गए हैं, अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें यहाँ पर ये दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है इसमें डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। प्याज अच्छे से भुन गए हैं तो अब मैं यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के टमाटर की प्यूरी डाल रही हूँ। ये हमने उन्हें ग्राइंडर जार में पीस लिया था और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढककर कुछ देर के लिए पका लेंगे, या जब तक टमाटर अच्छे से पक नहीं जाते या इसमें से ऑयल नहीं सेपरेट हो जाता। और बीच-बीच में आप ढक्कन हटाकर इसे चला लें।
और अब मैं इसमें यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। साथ ही एक बड़ा चम्मच भर के मैं इसमें meat Masala डाल रही हूँ। मीट मसाले से इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें एक बड़ा चम्मच मैं deggi mirch powder डाल रही हूँ और एक बड़ा चम्मच ही धनिया पाउडर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढककर कुछ देर के लिए पका लेंगे। और ये देखिए जो मसाला है अच्छे से भुन गया है, इसमें ऑयल भी सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें यहाँ पर ये आलू और कटहल डाल रही हूँ जिसे हमने फ्राई करके रखा था। और इन सबको इस मसाले के साथ अच्छे से कुछ देर के लिए भून लेंगे ताकि मसाले का सारा फ्लेवर इसके अंदर अच्छे से चला जाएगा। और अब आप चाहें तो इसे ड्राई बना सकते हैं या फिर इसको हल्का सा ग्रेवी वाला बना सकते हैं। मैं इसमें आधा कप पानी डाल रही हूँ और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं हल्की सी इसमें ग्रेवी रखना चाहती हूँ तो इसलिए मैंने पानी डाला है। अगर आप इसमें नहीं ग्रेवी रखना चाहते, इसे ड्राई बनाना चाहते हैं तो बस आप इसे ढक कर यहाँ पर पका लें। और ये देखिए हम इसे ढक देंगे और ढककर बस तब तक पकाएंगे जब तक कि कटहल अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता। बीच बीच में आप इसका ढक्कन हटाकर चला लें। और ये देखिए हमारे Kathal ki Sabji बनकर तैयार है। अगर आप इस तरह से इसे काट कर देखते हैं तो देखिए कटहल इजीली कट रहा है। It means ये अच्छे से पक चुका है। तो बस हमारी सब्जी बनकर तैयार है। अब साथ ही गार्निश करने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़े से अदरक के जूलियंस और साथ ही हरा धनिया डाल रही हूँ। और अब इसके साथ हम Rumali Paratha बनाएंगे। इसके लिए हमने बाउल में दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच कलौंजी डाल देंगे जिसे nigella seeds भी कहते हैं, और एक चौथाई छोटी चम्मच ही अजवाइन डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। इस आटे को लगाने के लिए आज हम गुनगुने दूध का यूज़ करेंगे। दूध डालने से ये जो पराठे बनेंगे बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट बनेंगे। और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालते जाएंगे और इसका आटा लगा लेंगे। और इसका हम नॉर्मल आटा लगाएंगे जैसे है कि हम रोटी के लिए लगाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से ही। ये देखिए मैंने इस आटे को तकरीबन लगा लिया है। इसमें मैंने सवा कप दूध का यूज़ किया है। और अब इसमें एक चम्मच desi ghee डाल देंगे और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर ऑयल भी डाल सकते हैं। और इस आटे को हम चार से पाँच मिनट के लिए इस तरह से मल करके एकदम चिकना कर लेंगे इस तरह से। और अब इसे ढक देंगे और ढककर तकरीबन दस मिनट का इसे रेस्ट देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। और दस मिनट बाद हम इसे फिर से एक बार मल लेंगे और इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे और लोई को हम सूखे आटे से कोट करेंगे और चकले पर रखकर इस तरीके से बेल लेंगे। हम इसे बिल्कुल पतला बेलेंगे जैसे कि हम रुमाली रोटी बेलते हैं, बिल्कुल इसी तरह से। थोड़ा सा सूखा आटा लगाते जाएंगे और ये देखिए मैंने इसे काफ़ी पतला बेल लिया है। अगर आप इस तरीके से इसके पीछे अपना हाथ रखते हैं तो उसकी शेडो आपको आगे दिखाई देनी चाहिए, इतना पतला हमें इसे बेलना है। और इसी तरह से बेल करके आप प्लेट में रख सकते हैं। बीच में थोड़ा सा सूखा आटा डालिए और उसके ऊपर आप दूसरी रोटी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने पांच रोटी एक साथ बेल ली हैं और इन्हें कपड़े से ढक देंगे ताकि ये सूखेंगी नहीं। यहाँ हमने तवा पहले ही गर्म कर लिया है। इसके ऊपर हल्का सा घी लगा देंगे ताकि रोटी इसके ऊपर चिपकेगी नहीं।
और अब हम इसके ऊपर एक रोटी डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे, लो फ्लेम पर हम इसे नहीं पकाएंगे वरना ये रोटी जो है सूख जाती है क्योंकि ये काफ़ी पतली है। तो बस मीडियम टू हाई फ्लेम पर ये देखिए जब ये एक तरफ से सिक गई है तो हमने इसे पलट दिया है और इसके ऊपर हल्का हल्का सा घी लगा लेंगे इस तरह से। और ये देखिए दोनों साइड से ही अच्छे से हमने इसे सेक लिया है और ये हमारा Rumali Paratha बनके तैयार है। और इसी तरह से बाकी के सारे परांठे भी हम बिल्कुल तैयार कर लेंगे। और इन परांठों को आप कैसरोल में रखें ताकि ये नरम और मुलायम बने रहेंगे। और ये देखिए हमारे Rumali Paratha बनके तैयार है। इस तरह से आप फोल्ड करेंगे, कितने मुलायम कितने टेस्टी लग रहे हैं ये कि आप इसे ऐसे भी खाएंगे तब भी ये टेस्टी लगेंगे। और अब मैं इसे खाने वाली हूँ Kathal ki Sabji के साथ। देखिए कटहल कितने अच्छे से पक गया है और ये बहुत टेस्टी है। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।